नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। इस वीडियो में हम लोग वेल्डिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, welding technique से जो रिलेटेड रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, जैसे कि which type of transformer used in arc welding. Arc welding में किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का यूज किया जाता है? ऑप्शन है स्टेप अप, स्टेप डाउन। तो देखिए और है आपका वन टू वन, इसके बाद है आपका डी ऑप्शन की capable of increasing supply voltage. तो देखिए जो ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है आर्क वेल्डिंग में वह हमारा होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है आर्क वेल्डिंग में। ठीक, ये पहला क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। दूसरा क्वेश्चन है कि which position is advantageous for easy welding. तो देखिए इजी वेल्डिंग के लिए कौन सा पोजीशन लाभदायक होता है? तो देखिए सबसे इजी वेल्डिंग जो करना आसान होता है वो रहता है हमारा फ्लैट वेल्डिंग। तो फ्लैट में वेल्डिंग करना सबसे ज़्यादा आसान होता है। तो यहाँ पर जो दो का रहेगा वह ए ऑप्शन से हो जाएगा कि फ्लैट में वेल्डिंग करना ज़्यादा आसान होता है। अगला है हमारा तीसरा question, which one of the following is used to convert AC to DC supply in a welding machine. एक वेल्डिंग मशीन में एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, सप्लाई को कन्वर्ट करने के लिए हम लोग निम्न में से किस एक का प्रयोग करते हैं? तो देखिए जो हम लोग वेल्डिंग मशीन यूज करते हैं उसमें जो सप्लाई दिया जाता है वह एसी दिया जाता है और उस एसी को जो उसमें हम लोग यूज करते हैं वह डीसी में कन्वर्ट करने के लिए उसको जो यूज करते हैं उसके लिए हम लोग रेक्टिफायर का यूज करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि जो एक वेल्डिंग मशीन में एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग रेक्टिफायर सेट का यूज करते हैं। तो ये हो गया कि which one of the following is use to convert AC to DC supply in a welding machine. तो वेल्डिंग मशीन में एसी को डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग रेक्टिफायर सेट का प्रयोग करते हैं। अगला है कि what is the metal used to make earth clamp in a welding machine. एक वेल्डिंग मशीन में अर्थ क्लैंप बनाने के लिए हम लोग किस मेटल का यूज करते हैं? तो देखिए इसके लिए हम लोग यूज करते हैं कॉपर का एलॉय। तो कॉपर एलॉय का प्रयोग करते हैं हम लोग एक वेल्डिंग मशीन में अर्थ क्लैंप बनाने के लिए। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारा पांचवा कि how much current should be set to weld a ten M M thick plate by arc welding. एक आर्क वेल्डिंग के द्वारा दस एम एम थिक प्लेट को वेल्ड करने के लिए हमें किस प्रकार के करंट का सेट करना चाहिए या हमें कितने एम्पियर का करंट सेट करना चाहिए? तो इसके लिए जो यूज किया जाता है वह एक सौ दस एम्पियर का सेट किया जाता है करंट। छठा क्वेश्चन है what is the term for the depth of fusion from the surface of the weld metal plate. तो कह रहा है कि डेप्थ ऑफ फ्यूजन के लिए जो टर्म है कह रहा फ्रॉम द सरफेस, तो सरफेस से कह रहा of the weld metal plate, weld metal plate के। तो यहाँ पर देखिए जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा पेनिट्रेशन। तो पेनिट्रेशन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है what should be the angle for a double bevel butt joint. तो डबल बेवल बट ज्वाइंट के लिए एंगल कितना रखा जाता है, तो वह 45 डिग्री रखा जाता है। तो सेवन के यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा आठवां क्वेश्चन है what is the name of joint if two member welded in the same plate. कह रहा है कि उस जॉइंट का नाम क्या है यदि दो मेंबर वेल्ड किए जाते हैं सेम प्लेट में। तो देखिए जब सेम प्लेट में किए जाता है तो वह रहता है हमारा बट जॉइंट। ठीक, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो इस तरह से वेल्ड किया जाता है इस तरह से, वो हमारा रहता है बट जोड़, बट ज्वाइंट, बट जोड़। इसके बाद जो इस तरह से किया जाता है लैप की तरह, तो ये एक के ऊपर एक रखा जाता है तो हमारा लैप ज्वाइंट रहता है। और जब इसे एक प्लेट हॉरिजॉन्टल एक प्लेट वर्टिकल रहता है तो ये हमारा टी ज्वाइंट कहलाता है। जब कॉर्नर से कॉर्नर जुटता है, किनारा से किनारा, तो उसे हम लोग कॉर्नर ज्वाइंट बोलते हैं। और जब इस तरह से एक ही में सटा के ऊपर और ऊपर साइड किया जाता है तो हमारा एज ज्वाइंट होता है। ठीक, तो आपको फिगर से स्पष्ट पता चल गया कि ये बट ज्वाइंट है, ये लैप ज्वाइंट इस तरह से रहता है, टी ज्वाइंट इस तरह से, कॉर्नर ज्वाइंट इस तरह से, और ये हमारा एज ज्वाइंट है। तो ये हो गया आपका कंप्लीट। अब देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा what is the easiest position to weld. तो वेल्ड करने के लिए सबसे इजी पोजीशन या सबसे अच्छा तरीका कौन सा होता है। तो देखिए मतलब किसमें आपका वेल्डिंग करना ज़्यादा आसान होता है इसके बारे में ये पूछा है। तो देखिए फ्लैट में वेल्डिंग करना ज़्यादा आसान होता है, ये क्वेश्चन हम पहले ही बता चुके हैं। तो फ्लैट में वेल्डिंग करना ज़्यादा आसान होता है, तो फ्लैट पोजीशन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्लैट पोजीशन में वेल्डिंग करना ज़्यादा आसान होता है। तो नाइन का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए दसवां क्वेश्चन है what is the symbol of welding. ये वेल्डिंग का कौन सा सिंबल है। तो देखिए ये जो वेल्डिंग का सिंबल है यह है आपका बैकिंग रन या वेल्ड का। ठीक, अगला है कि what is the shape of weld finishing, weld finish symbol. Weld finish symbol ये का शेप कौन सा है। तो ये जो फिगर दिख रहा है ये जो शेप है ये शेप है आपका काउंटर सरफेस चिप्ड का। अगला है बारह number question what is defined as vertical position of groove welding. कह रहा है कि ग्रूव वेल्डिंग का जो वर्टिकल पोजीशन है कैसे डिफाइन किया जाता है। तो ग्रूव वेल्डिंग का जो वर्टिकल पोजीशन होता है उसे डिफाइन किया जाता है थ्री जी वेल्डिंग से। अब देखिए one G, two G, three G या one F, two F, three F, ये सब होता क्या है, आइए उसके बारे में हम आप लोगों को दिखा दें।
तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये है आपका बट जॉइंट, इधर आप लोग देख सकते हैं butt joint, corner joint, T joint, lap joint, edge joint, ठीक। इसके बाद यहाँ पर है देखिए फ्लैट में, जब बट जॉइंट फ्लैट में करेंगे तो यहाँ पर देखिए वन जी कहलाएगा, इस तरह से पोजीशन बनेगा। हॉरिजॉन्टल में करेंगे तो ये हमारा टू जी इस तरह से बन दिखेगा, बट जॉइंट हॉरिजॉन्टल में टू जी कहलाएगा। बट जॉइंट वर्टिकल जब रहेगा तो ये हमारा थ्री जी कहलाएगा, और जब ओवरहेड रहेगा बट जॉइंट ओवरहेड में तो ये हमारा फोर जी कहलाएगा, ठीक। कॉर्नर जॉइंट में इसी तरह से है, कॉर्नर जॉइंट में वन जी कहलाएगा, इस तरह से फ्लैट में रहेगा। हॉरिजॉन्टल में रहेगा तो ये हमारा टू जी कहलाएगा, थ्री जी कहलाएगा वर्टिकल में, ओवरहेड कहलाएगा फोर जी। इसी तरह से यहाँ पर टी जॉइंट वन एफ कहलाएगा फ्लैट में, हॉरिजॉन्टल में टू एफ कहलाएगा, वर्टिकल में थ्री एफ कहलाएगा, ओवरहेड में फोर एफ कहलाएगा। इसी तरह से आपका लैप जॉइंट भी है, ठीक। और इसी तरह से आपका एज जॉइंट भी दिया गया है। तो यहाँ पर आप लोग फिगर से आप स्पष्ट देख सकते हैं। अगर आप लोग इस फिगर को देखना चाहते हैं तो इसे हम अपने Telegram पर डाल देंगे, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का दे देंगे, ठीक। और यहाँ पर और भी है, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पर भी एक पीडीएफ और देख लीजिए, यहाँ पर दिया गया सेम वही है। तो ये हो गया। इसके बाद देखिए दोस्तों हमारा जो तेरह नंबर क्वेश्चन है, which type of metal is used in a welding cable. एक वेल्डिंग केबल में हम लोग किस प्रकार के मेटल का यूज करते हैं या किस प्रकार का मेटल यूज करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो आपका तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा वह होगा कॉपर। तो वेल्डिंग केबल में हम लोग जो यूज करते हैं वह कॉपर का रहता है। तो वेल्डिंग केबल जो रहता है वह कॉपर का रहता है। अब देखिए यहाँ पर चौदह नंबर का क्वेश्चन है, which of the following gas is used in TIG welding. कह रहा है यहाँ पर कि टीआईजी वेल्डिंग में हम लोग किस प्रकार के गैस का यूज किया जाता है। तो देखिए जो टीआईजी वेल्डिंग होता है यह होता है टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, और इसमें हम लोग जो गैस यूज करते हैं वह आर्गन और हीलियम दोनों यूज करते हैं, ठीक। तो आर्गन और हीलियम, तो आर्गन यहाँ पर ऑप्शन में दिया नहीं है, हीलियम ऑप्शन में मिल रहा है तो हीलियम आप लगा दीजिए, ठीक। तो टीआईजी वेल्डिंग में हम लोग आर्गन और हीलियम का यूज करते हैं। अब देखिए टीआईजी वेल्डिंग में जो हम लोग इलेक्ट्रोड यूज करते हैं वह हमारा टंगस्टन का बना होता है, इसलिए हम लोग इसे टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग कहते हैं, ठीक। लेकिन जो गैस यूज किया जाता है वह आर्गन और हीलियम यूज किया जाता है। और देखिए जो टीआईजी वेल्डिंग होता है यह एसी और डीसी दोनों सप्लाई पर काम करता है। और इसमें जो टीआईजी वेल्डिंग होता है ना, इसमें जो इलेक्ट्रोड रहता है वह नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड रहता है, ठीक। और यह 100 एम्पियर से अधिक करंट होने पर वाटर कूल्ड टॉर्च यूज में लाते हैं टीआईजी वेल्डिंग के दौरान। और जो टीआईजी वेल्डिंग होता है इसे हम लोग अपने हाथ से करते हैं, यानी कि मैनुअली करते हैं, ठीक। और जो टीआईजी वेल्डिंग होता है इसका जो प्रोसेस होता है ना, यह भी बहुत स्लो होता है। और आपको बता दें कि अधिकतम 600 एम्पियर की करंट यूज हम लोग कर सकते हैं टीआईजी वेल्डिंग में।
और इनर्ट गैस एज ए हम लोग फ्लक्स यूज करते हैं, ठीक। तो फ्लक्स जो हम लोग यूज करते हैं एज ए इनर्ट गैस के रूप में यूज करते हैं, inert gas as a flux use करते हैं। अब देखिए ये हो गया आपका टीआईजी वेल्डिंग के बारे में, ठीक। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पंद्रह नंबर का कह रहा है कि which of the accessories should be worn during overhead welding. Overhead welding के दौरान हमें किसे एसेसरीज या किस उपकरण को पहनना चाहिए। तो देखिए इसके लिए हम लोग क्या करना चाहिए कि जब ओवरहेड वेल्डिंग हम लोग दौरान के दौरान हम लोग जो यूज करते हैं वह हम लोग यूज करते हैं हेलमेट। तो ओवरहेड वेल्डिंग अगर आप कर रहे हैं तो आपको हेलमेट पहनना ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके अपने सेफ्टी के लिए, क्योंकि ये ओवरहेड वेल्डिंग हो रहा है आपके सर के ऊपर, तो हेलमेट यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो पंद्रह का यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, हेलमेट। अब देखिए सोलह नंबर का क्वेश्चन है, which one of the following do not assist fire. कौन सा फायर के लिए उपयोगी नहीं है, या कि मतलब जिससे फायर का निर्माण होता है उससे भिन्न जो है वह कौन सा है, यानी कि फायर बनाने में किसका यूज नहीं होता है, यही आपको बताना है। तो देखिए फ्यूल रहेगा और ऑक्सीजन रहेगा और इसका इग्निशन यानी कि प्रज्वलन, तो यानी कि फ्यूल होना चाहिए और उस फ्यूल को जलने के लिए ऑक्सीजन होना चाहिए, और फ्यूल और ऑक्सीजन को जलाने के लिए आपको कहीं ना किसी किसी ना किसी ज्वाले की ज़रूरत पड़ेगी, तभी वो आपका जलेगा, तभी वो फायर आपका बनेगा, ठीक। तो उसमें नाइट्रोजन का कोई रोल नहीं होता है, तो नाइट्रोजन यहाँ पर यूज नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर पूछा कि नॉट असिस्ट फायर, फायर में कौन सा उपयोगी नहीं है या फायर में कौन सा यूज नहीं होगा, आग बनाने के लिए किसका यूज नहीं होगा, तो नाइट्रोजन का यूज नहीं किया जाएगा, ठीक। जबकि फ्यूल, ऑक्सीजन और इग्निशन इन तीनों का ज़्यादा ज़रूरी होता है आग के एक निर्माण के लिए। तो आग के निर्माण के लिए क्या नहीं है, तो नाइट्रोजन। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which type of polarity is used in aluminium welding. Aluminium के वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के पोलैरिटी का यूज किया जाता है। तो देखिए अगर आप एल्युमिनियम का वेल्डिंग कर रहे हैं तो उसके लिए जो पोलैरिटी यूज की जाती है वह किया जाता है स्ट्रेट पोलैरिटी का यूज किया जाता है। दोस्तों अगर आप लोग कहेंगे तो पोलैरिटी पे हम आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो बना देंगे। अगर आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देंगे सर आप पोलैरिटी का वीडियो बना दीजिए, उस पर हम थ्योरी का वीडियो स्पेशल आपको ला के दे देंगे कि पोलैरिटी का यूज एसी के लिए करते हैं कि डीसी के लिए, डीसी वेल्डिंग के लिए करते हैं, स्ट्रेट पोलैरिटी क्या है, इसके बाद रिवर्स पोलैरिटी क्या है, किसे कहते हैं, इन सब के बारे में पूरा डिटेल में हम लोग बता देंगे। और देखिए लेकिन यहाँ पर अब आ ही गया है बात कि रिवर्स पोलैरिटी के, तो रिवर्स पोलैरिटी में हम आपको बता दें कि जो इलेक्ट्रोड रहता है ना रिवर्स पोलैरिटी में, उसे हम लोग पॉजिटिव रखते हैं और जो वर्क पीस रहता है हमारा उसे हम लोग निगेटिव रखते हैं, ठीक। अर्थात जो इलेक्ट्रोड रहता है ना उसके मेल्ट होने के ज़्यादा चांस होते हैं, ठीक।
और रिवर्स पोलरिटी क्या होता है, यह आपका कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड रहता है। ठीक, तो रिवर्स पोलरिटी में कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है। जो इलेक्ट्रोड रहेगा वह पॉजिटिव रहेगा, जो वर्कपीस रहेगा वह निगेटिव रहेगा। और इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रोड के मेल्ट होने के ज़्यादा चांस होते हैं। ये हो गया। लेकिन अगर कोई कहे कि सर स्ट्रेट पोलरिटी क्या है, तो देखिए स्ट्रेट पोलरिटी क्या होता है कि इसमें जो इलेक्ट्रोड रहेगा वह निगेटिव रहेगा। तो स्ट्रेट पोलरिटी में जो इलेक्ट्रोड रहेगा वह निगेटिव रहेगा और जो वर्कपीस रहेगा वह हमारा पॉजिटिव रहेगा। और जब वर्कपीस जब पॉजिटिव रहेगा तो इसमें वर्कपीस के मेल्ट होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। ठीक, और स्ट्रेट जो पोलरिटी रहता है इसमें हम लोग नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करते हैं। तो आपको पता चल गया होगा स्ट्रेट पोलरिटी और रिवर्स पोलरिटी के बारे में। अगर आप कहेंगे तो स्पेशल वीडियो हम आप लोगों के लिए ला देंगे, उसमें अच्छे तरीके से बता देंगे आपको। अब देखिए कह रहा है यहाँ पर कि अट्ठारह नंबर की what is the polarity, polarity क्या है। तभी हम आपको बताए हैं कि डायरेक्शन ऑफ करंट, यानी कि आप करंट किस तरफ से दे रहे हैं या करंट की दिशा को निर्धारित करते हैं कि इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव रखेंगे कि वर्कपीस को पॉजिटिव रखेंगे। तो अगर आप लोग वर्कपीस को पॉजिटिव रखेंगे तो वह आपका reverse polar, sorry straight polarity कहलाएगा। अगर आप इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव रखेंगे तो वह आपका रिवर्स पोलरिटी कहलाएगा। ठीक, अब इसमें क्या होता है कि जिसको आप पॉजिटिव रखेंगे वही आपका मेल्ट होना ज़्यादा का चांस रहता है। जैसे कि अगर आप स्ट्रेट पोलरिटी यूज कर रहे हैं तो उसमें जो वर्क पीस रहेगा वह आपका पॉजिटिव रहेगा, और जब वर्क पीस पॉजिटिव रहेगा तो वर्क पीस के मेल्ट होने के ज़्यादा चांस होते हैं। और इसी तरह से जब स्ट्रेट पोलरिटी हम लोग यूज करते हैं तो उसमें क्या रहता है कि इलेक्ट्रोड पॉजिटिव रहता है। जब इलेक्ट्रोड पॉजिटिव रहेगा तो इलेक्ट्रोड के मेल्ट होने के ज़्यादा चांस होते हैं। ठीक, यही है आपका। तो ये बताता है क्या कि डायरेक्शन ऑफ करंट, कि आप करंट का सप्लाई कैसे कर रहे हैं या करंट आप किस दिशा में दे रहे हैं। अब देखिए बीस नंबर का क्वेश्चन है, which type of polarity use in bare wire electrode. तो बेयर वायर इलेक्ट्रोड में हम लोग किस प्रकार के पोलरिटी का यूज करते हैं। तो देखिए बेयर वायर इलेक्ट्रोड में हम लोग जो पोलरिटी यूज करते हैं वो पोलरिटी रहता है स्ट्रेट पोलरिटी। अब देखिए यहाँ पर है इक्कीस नंबर का, what is the name of the weld joint showing in the symbol A. तो ये जो सिंबल ए है यह किस वेल्ड जॉइंट को शो कर रहा है, ये शो करता है आपका स्क्वायर बट वेल्ड को। तो स्क्वायर बट वेल्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of type of joint for symbol show in D. तो जो डी में सिंबल शो किया गया है इस किस प्रकार का जॉइंट है, तो ये जो है यहाँ पर किस प्रकार का जॉइंट है, तो देखिए ये जो है आपका जो जॉइंट है वह है flat flush V butt weld with backing run. तेईस number question, what are the two type of mild steel pipe. Mild steel pipe के दो टाइप कौन कौन से हैं, तो देखिए सीमलेस पाइप और रेजिस्टेंस वेल्डेड पाइप, तो ये दो प्रकार हैं।
अब देखिए ये हमारा है चौबीस नंबर का question, what is the name of type C sorry type of joint for the symbol show in C. तो ये जो है सिंबल सी, यह किस प्रकार के जॉइंट को दर्शाता है? तो ये जो जॉइंट है ये दर्शाता है कॉन्केव फिलेट। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि welding technique से रिलेटेड थे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। ये हमारा निमी पैटर्न पर क्वेश्चन थे, कहेंगे तो और वीडियो ला देंगे। अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप पोलैरिटी के बारे में जानना चाहते हैं या फिर आर्क वेल्डिंग के बारे में या कुछ भी T I G welding, M I G welding में डिफरेंस या कुछ भी जानना चाहते हैं वेल्डिंग से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसके लिए हम स्पेशल वीडियो थ्योरी का बना के दे देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.